मनुष्यों में Reproduction का कौन सा मेथड देखा जाता है? क्या मनुष्य को अपने तरह के इंडिविजुअल्स रिप्रोड्यूस करने के लिए दोनों सेक्स की जरूरत होती है? क्या एक बच्चा एक सिंगल जर्म सेल की मदद से जन्म लेता है? खैर, हम जानते हैं कि एक सिंगल जर्म सेल के साथ ये मुमकिन नहीं। मनुष्य सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करते हैं और उनको दोनों मेल और फीमेल पेरेंट की जरूरत होती है। लेकिन मनुष्य कब अपनी तरह के इंडिविजुअल्स रिप्रोड्यूस कर सकते हैं? क्या वो जीवन में कभी भी रिप्रोड्यूस कर सकते हैं? नहीं, हम मनुष्य सिर्फ अपने रिप्रोडक्टिव सिस्टम्स के मैच्योर होने के बाद ही रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। और ये कब होता है? जैसे कि हम जानते हैं, एक बच्चा एडोलेसेंस से धीरे-धीरे अडल्टहुड तक बढ़ता है। इस ग्रोथ के दौरान बहुत से शारीरिक परिवर्तन होते हैं। हमारे शुरुआती सालों में हमारी हाइट और वेट बढ़ते हैं, हमारे दांत आते हैं एंड सो ऑन। इन सबको हम ग्रोथ के जनरल प्रोसेस कह सकते हैं। लेकिन हमारे टीनेज ईयर्स में हमारे शरीर में नए बदलाव होते हैं जो इन जैसे सिंपल नहीं होते हैं। ये शारीरिक परिवर्तन क्यों होते हैं? एक मनुष्य एक मैच्योर रिप्रोडक्टिव सिस्टम के साथ जन्म नहीं लेता है। जैसे जैसे वो बड़ा होने लगता है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी मैच्योर होने लग जाता है। लड़कियां और लड़के दोनों ही 10 से 14 साल के बीच मैच्योर होना शुरू हो जाते हैं और लड़कियां आमतौर पर लड़कों से जल्दी सेक्सुअली मैच्योर हो जाती हैं। सेक्सुअल मैच्योरेशन की विशेषताएं क्या हैं? वो कौन से शारीरिक परिवर्तन हैं जो प्यूबर्टी को पहचानने में मदद करते हैं? जहां तक लड़की के शरीर का मामला है, ब्रेस्ट डेवलपमेंट के रूप में परिवर्तन देखा जा सकता है। हम अंडर आर्म्स में और जेनिटल हिस्सों में बालों की ग्रोथ भी देख सकते हैं। आपको क्या लगता है कि एक बढ़ती लड़की में और कौन से बदलाव देखे जा सकते हैं? जी हां, हाइट अचानक से बढ़ जाती है। ये प्यूबर्टी की विशेषता है। लेकिन एक पूर्ण सेक्सुअल ग्रोथ का मुख्य इंडिकेटर मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है। इस शब्द का क्या मतलब होता है? खैर, ये एक फीमेल शरीर में डेवलप्ड रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पहला काम है। हम इसके बारे में और हमारे आने वाले वीडियोस में पढ़ेंगे। चलिए मेल्स में सेक्सुअल मैच्योरेशन के इंडिकेटर्स को देखते हैं। जैसे जैसे एक स्कूल जाता हुआ लड़का बड़ा होने लगता है, आप उसके चेहरे पर क्या बदलाव देख सकते हैं? जी बिल्कुल, चेहरे के बाल, जिन्हें हम दाढ़ी और मूछें कहते हैं, वो सेक्सुअल मैच्योरेशन के इंडिकेटर्स होते हैं। एक लड़के की आवाज में क्या बदलाव आता है? एक बढ़ते हुए लड़के की आवाज गहरी हो जाती है और हम इसे वॉइस ब्रेकिंग कहते हैं। एक लड़के की आवाज धीरे-धीरे गहरी आवाज में बदल जाती है। ये आमतौर पर लड़कों में ग्रोथ के बाद होता है। लड़कों में ग्रोथ कैसे होती है? फीमेल्स की तरह ही मेल्स भी शरीर के स्ट्रक्चर में परिवर्तन से गुजरते हैं और मसल मास भी काफी बढ़ता है। उसी समय पीनिस और टेस्टिकल्स भी साइज में बढ़ जाते हैं। ये सभी परिवर्तन समय के साथ होते हैं और समय की मात्रा हर इंडिविजुअल के लिए अलग होती है। कुछ लोगों में ये परिवर्तन जल्दी हो जाते हैं और कुछ लोगों में ये काफी लेट होते हैं। हमने अब तक जो पढ़ा वो सेक्सुअल मैच्योरेशन के एक्सटर्नल साइंस थे। आगे हम सेक्सुअल ऑर्गन्स और Reproduction के प्रोसेस के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। हमारा अगला वीडियो जरूर देखिएगा।